हेलो फ्रेंट्स मैं हमार पिंदर का और तुसी देख रहे हो इंग्लीश विद रूप आज मैं तुम नुक रॉंड जा रहे हैं टास्क टू राइटिंग दा अग्री और डिस अग्री ऐसे ठीक है जी जिस देविच अपनू स्टेट्मेंट पुछा जांदा भी तुसी इस द अग्री हो या नहीं हो 2009 डिसेघर्य और डिसैघरी ठीक है जानदा अप्र साइड जांफिर गरी जाओ चाहे लिए स्टेटमेंट न ओस्टराँिटरहां करो ठीक है जानाथ फुली कंप्लीटली त्रॉग लि की हो एग्रिटरो को pon ना फिर फुली कंप्लीटली यां प्लीटली की हो इससीयां हो ड्यक्षागर मैं स ट्यक्शागर्ञénd पढम लिकड्ING मिर्ट से अपनी कंप्लीटली द्यक्षा पर उता है कि यह बैंड स्कोर का टनल अठीक है बट जे तुसी एक साइड लागे जाने हो तो तुसी 7-8 तक अपना बैंड स्कोर लागे जासा दें जिए उस तरह एक साइड आपना अपना अपीनियन एक्लियर वियू होंदा है एक्जामिनर नूँ एकल्यर पॉइंट्स दि यह थोटे ते डिपेंड़ा तुसी एक्ग्री होना ऐसे न यह डिसेग्री क्योंकि ए पॉइंट्स ते हजिमें तो पॉइंट्स जाला होंदे ने तुसी उस साइड जाना होंदा बट जाना कि एक साइड जाना ठीक है जी उन बाड़ी पैराग्राफ इंट्रो तो नूँ पता है वी जड़ी कोशन स्टेटमेंट होगी उन पैराफ्रेज करना ते अपना ओपीनियन देना ठीक है जी कुछ बिच्चे कहने में सानु गया है जान दा भी तुसी एसे ते रिलेटेटेट जिर टापिक होदे यहां दो तिन लाइंज लिखतो ओ गलत नहींगा बट वह ही कर लाइं व्योदेनल किया बैंड स्कोर उनना वदिया नहीं होंदा बट जे तुसी पैराफ्रेज कर देऊं जड़ी स्टेटमेंट है ते अपीनियन दिनने हो पैराफ्रेज प्रॉपर त्रीक के नल किता गया ता तुसी बहुत वदिया इंट्रोडेक्शन है जड़ी ल फिर जेड़े दुण जाते तीज़़ा संटेंस है अन्या बट पैरा कि राफ्रेज ओच की दसना एकस्प्लीन करना थोड़े रीजन नुha थे ते तेन संटेंस हो ओसु रेजन नुH प्रिंट करना तुसी फॉर्थ संदन्स चे जोड़ों की करने यह एक एक्जाम्पल दोट है थीक है जी फिफ्थ चे शॉर्ट समरी जीड़ अगे रीजन के है ते अपने एक समरी देनिया आप यूर आइडिया से थोड़ा या होरो नूँ क्लियर करना ठीक है हुन्ट टीड अग्री या डिसग्री हुने चे पॉइंट से अपने कुल जादा नहीं बन दे हुंदे अपने इक पॉइंट नूँ जादा लाबॉरेट करना होंदा नू लिंक करकर के इया अपना इक पै ते बीपी टू भी ते एक निक्लूजन आप देख देयां ते इस तो इलावा तुसी इज़ए इंट्रोडक्शन चाहे हो और कितना कितना दे वर्ड सी यूज कर सागदे हूं ओभी मैं तो नू दास दिया हूं देखो इंट्रोडक्शन तुसी किस तरह स्टार्ट कर सागदे ठीक है it is argued that तो start कर सागदे हूं it is considered that तो start कर सागदे हूं it is thought that तो मलके एक connector देदाना तुसी starting line तो just start कर सागदे हूं agree तो disagree आले ऐसे दे बीच ठीक है ते जड़ा तोड़ा conclusion आँ तुसी एक sentence ची लिख सागदे हूं ठीक है की में की करना है first तुसी लिख दाना है to conclude in conclusion to sum up पियां to summarize इसे एक word यूज कारना तुसी कोई भी जेदना अल एक्जामिनर नो clear हो जब भी तुसी अपना conclusion start कारता ठीक है फेर की करना तुसी restate your opinion जेड़ा तुसी opinion दितता है उपर उसनों ही restate कारना भी हां में एदनाली एक गरियां भी आज एज वदिया ठीक है ते फेर क करना है restate two reasons फिर दो reasons नो द्वारा अपने उदेविच दसना है तुसी conclusion देविच ठीक है जो दो आपका करांगे practice कर देया हूं न प्रैक्टिस करांगे ता मैं तो उन दुस्सों के भी कितना जुसे conclusion चे लिख साग देऊ पहला पा introduction पहला statement समझनी बहुत जरूरी है फिर intro रिखनी हुंतिया ठीक है जे statement ही समझना है फिर किया सारा ऐसे रॉंग हों पहला पा statement समझ देया है उस तो बाद उस दे points नो न है यह थोड़े question दी statement big salary is much more important than job satisfaction do you agree or disagree ठीक है की पुछे गया big salary is much more important कैने ज्यादा salary ज्यादा important है का दे नाड़ों job satisfaction नाड़ों meaning कि अपन जाबीच भी जेड़े तुसे job दा थे थोड़ा environment है ओ दे नालों ज्यादा की मेंटर रखदा है भी salary है जड़ी ज्यादा होवे ठीक है सो एसे तुसी agree कर देऊ या disagree कर देऊ इस statement नाड़ कि यह दोने तरह नाल हो साथ है agree भी कर सा देऊं disagree भी कर सा देऊं ठीक है अग्री जड़े कर देने हो ता गेंगे भी हाँ salary है जड़ी वदी है और ना नीट फुल्फिल्मेंट हुं दिया ने ठीक है तुसी पैसे नाली की है थोड़े चो मोटिवेशन हो दिया मलके दोने तरी कनाल हो साथ है बट मेरे कॉडिंग जड़ा मैंस से तुने हो ता हाई salary भी कोई matter नहीं करदे ठीक है salary थे according नहीं अपा त्याल साथ है क्योंकि जित्थे अपने आठ कांटे जॉब करने है उत्थे दा environment अपने लही बिल्कुल जित्थे अपा satisfaction जित्थे अपने मेल दी होवे अपनों ओ ही ज्यादा वदिया हुंदा है as compared to higher salary ठीक है त जॉब तो आपा satisfied है गया के नहीं है उत्थे अपन जित्थे जॉब कर रहे है उत्थे अपनों बदिया हो आ रहे है positive waves आ या नहीं आ ठीक है बट हुंद जे अप बीग्द salary आ रहे हैं किया जे पकली salary वाली त्यां दोंगे किया सर्फ salary थे नाल आपनों और प्रॉब्लम भ की करूंगी disagree करूंगी मैं ज्यादा की मानती है कि अपनों जॉब है जड़ी satisfaction है जड़ी ज्यादा होनी चाहिए as compared to salary थोटा व्यूपॉइंट अलाग हो साथा तुसी अपने according सोचना ठीक है क्योंकि दोंगे त्रीक के नाल हो साथा agree ते disagree भी नाल ठीक है होन मैं disagree थे जुरूर लिखने है जे अपने अपना बॉडी पेराग्राफ वधियत रिक के नाबना होना ठीक है disagree करता अपने कि ज्यादा अपनों किया जॉब satisfaction जुरूरी है किसे भी जॉब देवेच ठीक है मैं की लिख्या इट गिफ्स पीपल सेंस ओफ फुल्फिल्मेंट भी एक अपने जित्तिया नहीं जा साथा जान हरे एक चीज नों खरीदया नहीं जा साथा सो एसे तरह कि यह सेंस ओफ फुल्फिल्मेंट की है जे जित्थे तुसी काम कार रहे हो तो साडिस्वाइड हो ता थोड़ी की है कि तो नों वधिया पॉजिटिव फिलिंग आ ठीक है थो पाइंट नों पर इद्धा एक्स्प्लेइन कार दांगे पहला सेंस ओफ फुल्फिल्मेंट लिख दांगे फिर किसे एक्जांपल कार दांगे कि जे कोई परसन है वी ओटेंशन दे विच काम कर रहे है सर्फ सालरी करके देन किया और हो प्रॉब्लम्स भी हो सागरे ने फि एक्जांपल दांगे फिर किया अपने समरी दांगे ठीक है जी एसे दर हैं एक करियर ग्रोथ इस तो उड़े ते डिपेंड कर रहे है तो उसी पॉइंट नों कितना लिंक करके उन्हों होर एक्स्प्लेइन कर साथ दें ठीक है सेकिंड के करियर ग्रोथ की में होगी तो दा एक पैशन भी होगा उन्हों काम करने चाहा भी होगी जे उन्हों अपनी जवाव जे अपना काम में जड़ है उदे नहीं प्यार है ठीक है सो एस तरह आपा इसनों लाबोरेट कर दें पहलना इस दे इंट्रोड़क्शन लिखांगे इंट्रोड़क्शन अपने की क प्रेज करना हुंदा की लिखा है बिग सेलरी इस मच मोर इंपोर्टन देन जॉब साथिस्फेक्शन के सालरी जादा इंपोर्टन आड़ो जॉब साथिस्फेक्शन इनू पराफ्रेज किता हो र कुष नी स्टार्टिंग जड़ी में तो नहीं लाइन दस ती सी इट इस आ हाई वेज ठीक है ढ़र इंपोर्टन की ऐसे बिग सेलरी के तब हाने तै की चेंज करता हाय वेज सालरी नू वेज केंने है ठीक है तो रैदर दन ethical than rather than job satisfaction simple kuch change नहीं किता सिर्फ words नो अपने meaning से मैं बस अपने paraphrase किता ठीक है फिर उस तो बाद मैं कि के opinion देना ठीक है I completely पहला दसने विये देना लगरी हूं या डिसगरी हूं ठीक है I completely disagree with this opinion or with this statement ठीक है जी and I believe that job satisfaction हुन job satisfaction नो तुसी चेंज नहीं कर साथ है क्योंके mean words ने ठीक है जी जे नूँ चेंज करता हूं but meaning से मने निकलूगा अगरे दे जगा पहोर words यूज करांगे ठीक है इस करके नहीं किता हूं is incredibly बहुत जादा important है than salary ठीक है कि कह मैं I completely disagree with this opinion and I believe that job satisfaction is incredibly important than salary or remuneration remuneration भी salary नो ही किया जानदा है की कहनदा है job satisfaction है कि यह जादा important है कादे ना लो जादा salary ना लो ठीक है जी इस तरहां थोड़ी introduction बनेगी proper introduction है कुछ भी इस चापने होर नहीं लिया अंदा भी होर अपने भी एदना related किसे चीज़ें आपने हो लिखने लाइन्स बगारा कुछ आड़ नहीं किता सिर्फ आपने इसनों पेराफ्रेज किता है यह थोड़ी proper की है introduction बनेगी ठीक है जी होड़ी इस तो बाद आपका कर दें body paragraph यह थोड़ा first body paragraph ठीक है जी इस तरह में तो नहीं किया जी पहला तुसी रिजन का दसना है ठीक है भी तुसी अग्रियों यह डिसे अग्रियों ठीक है जी मैं फर्स्ट संटेंस लिख है that no money can guarantee ठीक है जेडी sense of fulfillment है तो नहीं satisfaction तो मिल दिया ओ तो नहीं मनी नाल नहीं मिल सकती जेडी पावना तो नहीं मल के feeling है जेडी satisfied हों उस ताइम हों दिया ओ तुसी पैसे नाल नहीं लेके आ सागते ठीक है जी एता होगे थोड़ा ओ देता तुसी क्लाइन देविच अपना दास्ता भी मैं agree है disagree है पता लागया भी तुसी अथे disagree कर रहे हो ठीक है फिर थोड़िया आगे जी reason थोड़ा एक explain का अंदिवारी second sentence अपने शुरू करता even if someone is earning a high salary कैने जे कोई high salary earn कर रहे है but feels tense and compromised with the conscious conscious हुंदा भी अपने जमीर नाल किया हूँ sadis ओ feel की कर रहे है एक ते tension जी feel कर रहे है ते ओ वदिया हूँ नहीं है ठीक है compromise कर रहे है अपने जमीर देना भी कहा time pass जा करना भी हां मैं एक job कर रहे है ठीक है he won't enjoy his life किया हूँ अपनी life ने enjoy नहीं कर रहे है बस एक job ते चले यांदा 8 कंटे पूरे कर के आ रहे है एदनाल नाता तुसी किसे नूँ कुझ सिखा सादयों ना तुसी कुझ सिख सादयों ठीक है सो बिग सेलरी दा अपने थे दास्ता रीजन नो जड़ा explain करता है कि जड़ा बंदा किया है अर्निंग उदी वदी है पर किया हो tension जरेंदा depression चुरेंदा ठीक है अपने जमीर ना भी बस ही के compromise कर रहे है फिर किया अपनी life ने enjoy नहीं कर पाउंदा ठीक है while pursuing one's interest will always bring pleasure and a feeling of satisfaction ठीक है जी जे केंदे किसे दा interest होगा तांकिया उन्हों वदी है की होगी pleasure happiness होगी feeling of satisfaction होगी जे बंदे दा interest है as compared to higher salary ठीक है जी उन एक्जांपल उस तो बाद में थानू कैसी reason तो बाद एक्जांपल देनी है एक्जांपल देती for instance for example भी लिख सकते है ठीक है जी a lot of researchers in the world keep with their roles researching academic issues in society with low income कैंदे बहुत ज्यादा जेडे researchers ने scientists ने low income दे नाली कम कर रहे हैं अने because they are passionate about science क्योंकि उन्हें थे science ची की है बहुत ज्यादा इंट्रस्ट आओ पैस्ट है उन्हां ची भी science दे रहे लेटेड कम कांच ची कर सार्च कांच ची कर सार्च कांच इत्थे आगया थोड़ा fifth sentence that is why it is more important to choose the kind of work that makes happy than to look only at a higher salary ठीक है ताह करके किया है विजे तुसी बार कितना था चूज कर दे हूं विजे स्टिस्फेक्शन जादा थो न्हों ठीक है ताह किया है और इनल थोड़नू benefits ही उन्देने more यह ताह करके है important है वि तुसी अपना reason जेड़े देते हो तो बाद ने summary रास्ते विजे ताह करके है important है to choose the kind of work that makes happy भी क्यों तुसी इद्धा दा work choose करों ठीक है जी तो इस तरह तुसे इसनू step by step पी चल रहना हो और कुछ भी नहीं हागा ऐल्स ते ऐसे agree ते disagree जे step by step चल लोंगे थोटे band score किते नहीं गया बड़ जे उद्धा ही लिखना स्टार्ट करता कोई ओधा link निया कोई तुसी उसनू explain नहीं करता उइं तीन चार point लिखते भी हाँ आभी point होन्यों सिर्फ यह होज़े अदर भी point बाद तो बाद लिखे ठीक है point नहीं होने चा फिर example देती दन फिर summary देती ए examiner नूँ चेक करना सौख है वी हाँ इक ठीक हो बांद रहा है वी थोड़ा link बांद रहा है वी सारा गेड़ा लिखे है वी हाँ step by step पहला आगाल करती फिर ओधे नल आगाल करती फिर उसनू clear करता ठीक है सु इस तरह करूंगे ताम बहुत ब खुद लिखोंगे ठीक है पहला आप देखते हैं वी की लिखया गया अनादर पॉइंट तू कंसिडर इस दैट वी जड़ा अनादर पॉइंट है वी तूसी सेम लिख साग देऊं ठीक है वट यू लाइक कीप्स यू मॉटिवेटेद दूइंग वट यू लाइक कीप्स जबी ग्रोथ हुंती है ठीक है जी इन अदर वर्ट्स देर इस ट्रॉंग लेशन बिट्वीन जॉब साटिस्फेक्शन और परड़क्तिविटी इदा मतलब किया है जे तुसी इंट्रस्ट रख दें किसे भी जॉब देच बहुत ज्यादा इंट्रस्ट है ताह होती जड़ पूरे आप पूरा मलके मेंद करके करोंगे हाड़ वर्क करके करोंगे ताह आटोमेटिकल जड़ी जड़ी होती होती हो ज्यादा निकल के आओगे ठीक है जी पीपल हू लव देर जॉब्स चैन इसली एक्जल इन देर फील्स और वर्क्त चैन जड़े अपनी जॉब नहु रिजल्ट हो का पॉंदेने हूँ पूट सेलरी ओन दा फर्स्ट प्लेस उनना ना लूँ जड़े सेलरी नो फर्स्ट प्रेफरेंस मांदे हैं कि जादा सेलरी होनी चाहे दिया है फॉर एक्जांपल ठीक है हून मैं तो नूँ की कैसे भी एक्जांपल तुसे खुद लिखन सेलरी ना चाहे थी ठीक है उदा एक आठ चे मलके डांसर चे डांसिंग जादा इंट्रस्ट सिगा इस दो इलावत उससी कोई से पर्सन नो वर्ल्ड वाइड एक्जांपल होनी चाहे दिया यह भी ने आले द्वाड़े किसे अंकल अंटी दे यह होनी देनी है कि अपने कोई सिंगर जिसने अपनी जौब कुट किती होए ओ सिंगिंग चाह गया होए यह पॉलिटिशन चाह गया होए जिस दे बार अटुन पता तुसी उस बार एक्स्पेइन खाल सागे हो कि थोड़ी चीस तो बात उसी का समरी लिखनी है जिमें अपने फास्ट पॉइंट किता रहें है ठीक है करियर ग्रोथ हड़ा भी कर रहा है फिर रिलेशनिशिप बिडवीन जॉब साडिस्फेक्शन और प्रोडक्टिविटी दा मतलब अग्गे इसनों क्लियर करता है की में हो अपनी वर्क देविच की में हो बैटर आउट्पुट नूं की में ग्रोव कर साथ है में जडा बिजनेस यां कोई जोब है ठीक है ओदे वीच मतलब के बेटर हो बैजड़ullenक् Early कि में सकता हैадцे जीजब प्यार करता है अपने काम में नूं प्यार आ हो bestow h Asian Candle डिसेगरी नहीं हागे अगरी होता तुसी उस्ते अपने पॉइंट्स लिख सब दो ठीक है जी ते इसदा कंक्लूजन भी तुसी खुद लिखना कंक्लूजन दे विच की है इक ता तुसी अपने उसनों पेराफ्रेस करना द्वारा ठीक है अपीनियन नू ठीक है ते रिस्ट तुसी एक बारी ट्राइब करें तो नापता लगया तो मैं दो नूँ दासतों की भी अपने कितना लिखने एक वरी ट्राइब करके देख्यों ठीक है जी एसी तोड़ी आजदी क्लास जिस अपने अग्री ते डिसएग्री एक से किता है मिन्नों आसे के तो नूँ बातो बाते शेयर करो ते मेरे चैनल लो सब्सक्राइब करो ते बेल आइक अन ते क्लिक करो तांके और वाली वीडियो दी नोटिफिकेशन तो आनू मिल सके ओके जी मल दे आना में वीडियो दे नार बाबाई टेक यार झाल!